स्पैम क्या है? स्पैम क्या है? वायरस, दूसरा कह रहा है गेम सॉफ्टवेयर, तीसरा कह रहा है जंक मेल और चौथा कह रहा है वेब ब्राउजर। तो जो स्पैम होता है ये जंक मेल होता है। क्या होगा? जंक मेल, ठीक है। तो इसमें जो तीसरा आंसर होगा वो क्या होगा? सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी भी ईमेल एड्रेस के कितने भाग होते हैं? किसी भी ईमेल एड्रेस के कितने भाग होते हैं? तो जो ईमेल एड्रेस के भाग होते हैं वो दो होते हैं, ठीक है। एक कह रहा है पहला है दो, दूसरा कह रहा है तीन, तीसरा कह रहा है चार और चौथा कह रहा है इनमें से कोई नहीं। लेकिन देखिए इसमें जो भाग होते हैं दो भाग होते हैं। जो पहला भाग होता है वो उपयोगकर्ता का नाम दर्शाता है, ठीक है, ये उपयोगकर्ता का नाम दर्शाता है। और जो दूसरा होता है ये डोमेन को दर्शाता है। जो दूसरा होगा ये डोमेन, जो दूसरा भाग होगा ये डोमेन को दर्शाएगा, ठीक है। तो कितने दो भाग होते हैं। पहला क्या होगा? पहला विकल्प सही होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, ओ सी आर को कहते हैं। ओ सी आर को क्या कहते हैं? ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन, दूसरा है ऑप्टिकल कैरेक्टर रीजन, तीसरा है ऑप्टिकल मार्क रीडर, चौथा है नॉन ऑफ दीज, इनमें से कोई नहीं। तो जो ओ सी आर का फुल फॉर्म होता है, हाँ, ओ सी आर को क्या कहते हैं? ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन, ठीक है, ये is right answer. Next question है, यू टी आर का फुल फॉर्म क्या होता है? यू टी आर का फुल फॉर्म क्या होता है? पहला है यूनिक ट्रांजैक्शन रेफरेंस, दूसरा है यूनिक ट्रांसफर रेफरेंस, तीसरा है यूनियन ट्रांजैक्शन रेफरेंस और चौथा है ऑल ऑफ दीज, इनमें से सब सही। तो इसमें कौन सा विकल्प सही है? चौथा कह रहा है सब सही है, लेकिन इसमें जो यू टी आर का फुल फॉर्म होता है वो होता है यूनिक ट्रांजैक्शन रेफरेंस, ये एक, यानी कि पहला विकल्प क्या होगा? सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह है, बायोस का फुल फॉर्म क्या है? बायोस यानी कि ये भी सिस्टम सॉफ्टवेयर ही होता है। बायोस का फुल फॉर्म क्या है? तो जो बायोस का फुल फॉर्म है, पहला कह रहा है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, दूसरा कह रहा है बेसिक इनपुट आउटपुट सर्विस, तीसरा कह रहा है बोथ ऑफ दीज और चौथा कह रहा है नॉन ऑफ दीज। तो इसमें जो राइट आंसर होगा वो होगा बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, यानी कि पहला विकल्प यही क्या होगा, first is right answer. Next question है, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को देना है। वेब पेज की विशिष्ट लोकेशन की पहचान के लिए काम आता है। वेब पेज की विशिष्ट लोकेशन के लिए, हाँ, सही लोकेशन के लिए काम आता है। लिंक, दूसरा है वेब एड्रेस, तीसरा है वेबसाइट और चौथा है वेब ब्राउज़र। तो इनमें कौन सा क्या काम आता है? इस इस क्वेश्चन का आंसर जो है आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेबसाइट डॉट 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 संग्रह होता है किसका? वेब पेजों का, ब्राउज़र का, हाइपरलिंक का, इनमें से कोई नहीं। तो अभी इसका शायद इसी वीडियो में इसका अभी ऊपर गया आंसर, तो वेब पेजों का होता है, ठीक है, वेब पेजों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कौन सी डिवाइस प्रोग्राम और डाटा के बीच में अंतर समझ सकती है? कौन सी डिवाइस प्रोग्राम और डाटा के बीच में अंतर समझ सकती है? आउटपुट डिवाइस, दूसरा है मेमोरी, तीसरा है इनपुट डिवाइस और चौथा है माइक्रो प्रोसेसर। तो देखिए प्रोग्राम और डाटा के बीच में जो अंतर समझ सकती है वो कौन है? माइक्रो प्रोसेसर, माइक्रो प्रोसेसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसेसरीज जिस स्थान पर सिस्टम यूनिट से जोड़े जाते हैं उसे क्या कहते हैं? उससे क्या बोलेंगे? एक कह रहा है बस, और फिर उस यानी पहला नंबर है बस, और दूसरा नंबर है पोर्ट, तीसरा है रिंग और चौथा है नॉन, कोई नहीं। तो इसमें क्या होगा? इसमें होगा पोर्ट, यानी कि दो नंबर पोर्ट। देखिए जैसे क्या है कि जो ये आप चार्जर है, चार्जर लिए हैं यूएसबी केबल, तो देखिए यूएसबी केबल जो होता है, हाँ, यूनिवर्सल सीरियल बस, हाँ, उसे क्या बोलेंगे? केबल बोलते हैं, हाँ। और उस केबल के पिन को जिस डब्बे में लगाते हैं, जिसमें लगाते हैं, उसको बोलते हैं यूएसबी पोर्ट। क्या बोलेंगे? यूएसबी पोर्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ईथरनेट निम्न में से किससे संबंधित है? ईथरनेट निम्न में से किससे संबंधित है? एक कह रहा है लैन से, यानी कि लैन का फुल फॉर्म होता है local area network, local area network. और दो, दो नंबर है मैन से मेट्रोपोलियन एरिया नेटवर्क, और तीसरा है वैन से वाइड एरिया नेटवर्क, हाँ, यानी इंटरनेट जो होता है, ठीक। और चौथा कह रहा है all of these, all of these none, हाँ, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए ईथरनेट जो है वो लाइन से संबंधित होता है, लोकल एरिया नेटवर्क से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जावा भाषा का आविष्कार किसने किया? ए कह रहा है इंटेल ने, और दूसरा कह रहा है माइक्रोसॉफ्ट ने, तीसरा कह रहा है सन माइक्रो सिस्टम ने, और तीसरा कह रहा है नॉन, इनमें से कोई नहीं। तो जो जावा का, जावा भाषा का आविष्कार है वो तीन नंबर, ठीक है, सन माइक्रो सिस्टम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है सी ए डी का संबंध किससे है? सी ए डी का संबंध किससे है? ठीक है, तो ए कह रहा है एक नंबर अकाउंट से, दो दूसरा कह रहा है मीडिया से, तीसरा कह रहा है साइंस से, और चौथा कह रहा है डिजाइन से। तो इसमें जो सी ए डी का संबंध होता है वो डिजाइन से होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एक है, सीपीयू में कंट्रोल, मेमोरी और तीसरा कौन सा यूनिट होता है? सीपीयू में कंट्रोल, मेमोरी और तीसरा कौन सा यूनिट होता है? Input unit, output unit, arithmetic logic unit या इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा यूनिट होता है? Arithmetic and logic unit. Next question है, क्वेश्चन है इंटेल कंपनी द्वारा बनाया गया पहला माइक्रो प्रोसेसर कौन सा था? इंटेल कंपनी द्वारा बनाया गया पहला माइक्रो प्रोसेसर कौन सा था? ए कह रहा है चार हजार चार और बी कह रहा है आठ हजार अस्सी और सी कह रहा है आठ हजार अठासी। तो देखिए, जो इंटेल कंपनी ने पहला माइक्रो प्रोसेसर बनाया था वो पहला माइक्रो प्रोसेसर चार हजार चार था, ठीक है, ये is right answer. Next question है, क्वेश्चन है निम्न में से किस समूह में केवल आउटपुट डिवाइसेस हैं? हाँ, output devices, input device, output device. Input का मतलब ऐसा डिवाइस जिस डिवाइस से हम सूचना देते हैं, और आउटपुट डिवाइस का मतलब ऐसा डिवाइस जिस डिवाइस से दिए गए सूचनाओं से रिलेटेड रिजल्ट को प्रोवाइड करते हैं। तो देखिए, माउस जो है ये भी इनपुट डिवाइस है, इससे भी सूचना देते हैं। कीबोर्ड है, इससे भी सूचना देते हैं। स्कैनर है, इससे भी सूचना देते हैं। लेकिन आउटपुट डिवाइस के बारे में बात करना है, हाँ, कि निम्न में से किस समूह में आउटपुट डिवाइसेस हैं। तो ए में भी इनपुट डिवाइस है, बी है मॉनिटर, ये आउटपुट डिवाइस है, माउस इनपुट डिवाइस, ये ये भी सही नहीं होगा। सी कह रहा है मॉनिटर, प्रोजेक्टर, स्पीकर। तो इसमें जो तीनों है ये सब तीनों आउटपुट डिवाइस हैं, तो C is right answer. Monitor भी आउटपुट डिवाइस है, ये भी दिए गए सूचनाओं से रिलेटेड रिजल्ट को प्रोवाइड करता है, वही काम प्रोजेक्टर भी करता है और स्पीकर भी वही काम करता है, क्योंकि माइक से जब हम बोलते हैं हेलो तो स्पीकर से ही आवाज आता है हेलो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है, ऑपरेटिंग सिस्टम किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? ऑपरेटिंग सिस्टम जिसे हम शॉर्ट में बोलते हैं ओएस, ऑपरेटिंग सिस्टम किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? Application software, word processor, communication system. तो देखिए ऑपरेटिंग सिस्टम जो है ये एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। डी इज राइट आंसर। ठीक है, सिस्टम सॉफ्टवेयर ये computer के हार्डवेयर पार्टों को कंट्रोल करने का काम करता है और सिस्टम सॉफ्टवेयर computer का जान भी होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन गणना और तुलना करने के लिए computer के किस भाग का उपयोग किया जाता है? गणना और तुलना करने के लिए computer के किस भाग का प्रयोग किया जाता है? Control unit, arithmetic logic unit और सी है इनपुट यूनिट, इनपुट यूनिट और डी है मेमोरी यूनिट। तो B is right answer. Next question है, क्योंकि बी का प्रयोग किया जाता है, अर्थमेटिक एंड लॉजिक ही का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हर साल एग्जाम में पूछा जाता है। प्रथम पीढ़ी के computer में उपयोग करते थे किस चीज का? वैक्यूम ट्यूब का, माइक्रो प्रोसेसर का, आईसी का या ट्रांजिस्टर का? तो जो प्रथम पीढ़ी का computer आया उसमें वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग करते थे। ठीक है, ये is right answer. Next question है, क्वेश्चन नंबर सात, computer के बंद हो जाने पर किसका डाटा डिलीट हो जाता है? पेन ड्राइव का, पेन ड्राइव का डाटा डिलीट नहीं होता है। रोम का, रोम का भी डाटा डिलीट नहीं होता। रैम का या हार्ड डिस्क का। तो देखिए, जब हम किसी भी एप्लीकेशन प्रोग्राम को या किसी भी चीज़ को जब हम वीडियोस को ओपन करते हैं तो सब रैम में दिखाता है। किसमें दिखाएगा? रैम में दिखाता है। ठीक है, तो देखिए जब हम किसी भी जैसे एम एस वर्ड को ओपन किए और ओपन करने के बाद जब computer को बंद कर देते हैं तो एम एस वर्ड क्या होता है? ओपन दिखता है? नहीं, बंद होता है। ठीक है, तो वो किसमें दिखाता है? ओपन, ओपन एप्लीकेशन रैम में दिखाता है। ठीक है, तो रैम का डाटा डिलीट होता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, बाइनरी भाषा में संख्या सात को लिखा जाता है zero one one, one zero one या वन जीरो जीरो या ट्रिपल वन। तो इसमें क्या होगा? डी होगा। D is right answer. Next question है, क्वेश्चन है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर निम्न में से किसका उदाहरण है? डॉट मैट्रिक्स नाम से क्लियर है, डॉट मैट्रिक्स का मतलब डॉटेड, हाँ यानी कि ऐसा प्रिंटर जो प्रिंटर दिए गए किसी भी प्रकार के मैटर को डॉटेड फॉर्म में, दानेदार फॉर्म में छापने का काम करे, उस प्रिंटर को हम डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर कहते हैं। ठीक है, तो जो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है वो इम्पैक्ट प्रिंटर की श्रेणी में काउंट किया जाता है। ठीक है, यानी कि कुछ।